प्रधानमंत्री जनधन खाता धारकों के लिए बड़ी खबर। अगर आपने भी प्रधानमंत्री जनधन योजना के अंतर्गत खाता खुलवाया हुआ है तो आपको भी अब हर महीने तीन हजार रुपये मिलने जा रहे हैं। अगर आपने यह लाभ नहीं लिया है तो आप जल्द से जल्द अपने दस्तावेज जमा कर दीजिए। दस्तावेज कहाँ पर जमा करने हैं, कौन-कौन से दस्तावेज चाहिए होंगे, वह संपूर्ण जानकारी हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। तभी आप तीन हज़ार रुपये अपने बैंक खाते में प्राप्त कर पाएंगे। दोस्तों, आपसे हम निवेदन करेंगे कि वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा, तभी आप संपूर्ण जानकारी को प्राप्त कर पाएंगे। साथ ही वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को ऑल पर सेट कर लीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। जनधन खाता धारकों के लिए केंद्र सरकार की तरफ से बड़ी खुशखबरी जारी हो चुकी है। जिन लाभार्थियों ने प्रधानमंत्री जनधन योजना में खाता खुलवाया हुआ है, अब उन सभी को तीन हजार रुपये मिलने जा रहे हैं। जी हाँ, आपका अकाउंट बस जनधन योजना के अंतर्गत खोला गया हो, चाहे आप जिस भी राज्य की रहने वाली हैं, देश के किसी भी राज्य में अगर आप रहते हैं, वहीं से ही यह लाभ प्राप्त किया जा सकता है। आपको बताना चाहेंगे कि जनधन योजना के अंतर्गत लाभार्थी को दो लाख रुपए का एक्सीडेंटल बीमा कवर भी दिया जाता है। अगर जनधन खाता धारक की मृत्यु हो जाती है तो उनके परिवार वालों को दो लाख रुपए दिए जाते हैं, या फिर आंशिक रूप से विकलांग हो जाते हैं तो विकलांग व्यक्ति को एक लाख रुपए दिए जाते हैं। साथ ही दस हजार रुपये तक का ओवरड्राफ्ट भी जनधन खाता धारक ले सकते हैं। यानी कि अगर आपके बैंक खाते में एक भी रुपया नहीं है और आपको पैसे की आवश्यकता है तो आप अपने अकाउंट में बिना पैसे ही दस हज़ार दोस्तों दस हज़ार रुपये तक का पैसे निकलवा सकते हैं। लेकिन ध्यान रहे, यह लाभ लेने के लिए लाभार्थी का बैंक अकाउंट छः महीने पुराना होना चाहिए, तभी इसमें लाभ प्राप्त किया जा सकता है। अगर आप दो हज़ार रुपये ओवरड्राफ्ट के लिए निकलवाते हैं तो उसमें आपको कोई भी दस्तावेज़ की आवश्यकता नहीं पड़ेगी और नहीं आपको महीनों की जो इंतज़ार है वह करना पड़ेगा। दो हज़ार रुपये के लिए आपको कोई भी नियम मानने की आवश्यकता नहीं होगी। ठीक है, दो हज़ार रुपये आप ऐसे ही निकलवा सकते हैं। साथ दोस्तों, आपको बताना चाहेंगे कि सरकार की तरफ से जनधन खाता धारकों को अब हर महीने तीन हजार रुपये दिए जाएंगे। यह लाभ मानधन योजना के अंतर्गत लाभार्थियों को मिलता है। अगर लाभार्थी मानधन योजना में आवेदन करते हैं तो उनको हर महीने तीन हजार रुपये की पेंशन दी जाती है। लेकिन इस पेंशन के लिए लाभार्थी को हर महीने कुछ इन्वेस्टमेंट करना होगा। साथ ही यह पेंशन लाभार्थी को तब दी जाती है जब साठ साल की उम्र हो जाती है। साठ साल के बाद यह पेंशन मिलना शुरू होती है। इस पेंशन के लिए 18 से 40 वर्ष की आयु मांगी गई है, यानी कि अगर आपकी आयु 18 से और 40 वर्ष के बीच है तो आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। आयु के हिसाब से आपको यहाँ पर पैसे जमा करने होते हैं। यह लाभ लेने के लिए कुछ महत्वपूर्ण दस्तावेज भी आपको चाहिए होंगे, जैसे कि आपका आधार कार्ड, आपका पैन कार्ड, आयु प्रमाण पत्र, आय प्रमाण पत्र, ration card, passport size photo, bank की डिटेल्स, ये सभी दस्तावेज आपको चाहिए होंगे। दोस्तों, आपको किसी भी जनसेवा केंद्र पर जाना है, वहां पर जाकर आप अपने दस्तावेज जमा कर सकते हैं, यानी कि मानधन योजना के अंतर्गत आप अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी यदि आपका सवाल है तो सवाल कर सकते हैं, आपके सवालों का जवाब दिया जाएगा। जनधन योजना के अंतर्गत और भी आप कई प्रकार के लाभ उठा सकते हैं, कई योजनाओं के लाभ उठा सकते हैं अगर आपने jandhan account ओपन कराया है। अगर आप जनधन योजना की और भी जानकारी को प्राप्त करना चाहते हैं तो दोस्तों आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं, क्योंकि एक jandhan account से आप कई प्रकार की योजनाओं का लाभ ले सकते हैं। आप अपनी बेटी की शादी के लिए लाभ ले सकते हैं, बच्चों की पढ़ाई के लिए लाभ ले सकते हैं, आवास योजना के अंतर्गत लाभ ले सकते हैं, कई प्रकार के आप लाभ ले सकते हैं। अगर आप किसी भी प्रकार का लाभ लेना चाहते हैं, उसकी जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। आपसे हम निवेदन करते हैं कि अगर आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर करिएगा। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। अब जाते हैं आपसे इजाज़त और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।